चलिया चलिया ओ छलिया, हाथ ना आऊं मैं हूँ ऐसी छलिया।
दोस्तों, बॉलीवुड की मशहूर अभिनेत्री करीना कपूर ने अपने से 15 साल बड़े और बूढ़े अभिनेता सैफ अली खान से शादी करने का एक चौंकाने वाला राज खोला है, जिसे जानकर आपको बॉलीवुड से नफरत हो जाएगी और आप ये सोचने पर मजबूर हो जाओगे कि सैफ अली खान जैसा शरीफ सा दिखने वाला इंसान आखिर इतना गंदा और शर्मनाक काम कैसे कर सकता है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें कि बॉलीवुड स्टार सैफ अली खान और करीना कपूर खान की लव स्टोरी किसी फिल्मी स्टोरी से कम नहीं है। सैफ अली खान और करीना कपूर खान के बैकग्राउंड भी एक दूसरे से काफी अलग थे। सैफ अली खान जहां मुस्लिम परिवार से हैं तो वहीं करीना पंजाबी हिंदू परिवार से हैं। वहीं करीना कपूर और सैफ अली खान के बीच उम्र का भी एक लंबा फासला है। करीना की ये जहां पहली शादी थी तो सैफ की ये दूसरी शादी, और वो दो बच्चों के पिता भी थे। इनकी शादी से पहले सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि सैफ अली खान की ये दूसरी शादी थी। इससे पहले वो अमृता से तलाक ले चुके थे और सारा अली खान और इब्राहिम के पिता थे। इसके अलावा दोनों की उम्र में पंद्रह साल का फासला था। इस बात का खुलासा खुद करीना कपूर ने एक मीडिया इंटरव्यू में किया था। दोस्तों, करीना ने बताया था कि हम दोनों शादी से पहले भी कई बार अकेले में मिल चुके थे। उन्होंने बताया कि सैफ शारीरिक रूप से काफी मजबूत हैं, उनके अंदर गजब की फुर्ती है जो मुझे काफी पसंद है। उन्होंने बताया था कि सैफ से शादी करने से पहले उन्हें परिवार ने और दोस्तों ने हिदायत दी थी। उनसे कहा गया था कि वो यानी कि सैफ अली खान दो बच्चों के पिता हैं, तलाकशुदा हैं, इसीलिए उन्हें ये फैसला सोच समझ कर लेना चाहिए। ऐसे में करीना कपूर ने किसी की बात नहीं मानी और सिर्फ अपने दिल की सुनी। बता दें कि 16 अक्टूबर साल 2012 ये वो दिन था जब दोनों ने एक दूसरे के साथ जीने मरने की कस्में खाई थी। खास बात यह है कि पटौदी परिवार में शादी करने के लिए धर्म परिवर्तन जरूरी है। सैफ अली खान की मां शर्मिला टैगोर ने भी पिता मंसूर अली खान पटौदी की बेगम बनने के लिए मुस्लिम धर्म कबूला था, लेकिन करीना कपूर खान ने ऐसा नहीं किया। दिलचस्प ये है कि बेबो के इस फैसले को सैफ अली खान ने पूरी तरह से सपोर्ट किया था। सैफ अली खान ने पत्नी करीना कपूर के साथ शादी के खूबसूरत तेईस साल जिए हैं। सैफ अली खान जितना अपनी फिल्मों को लेकर सुर्खियों में रहते हैं, उससे ज्यादा चर्चा में रही है उनकी पर्सनल लाइफ। दोस्तों, सैफ अली खान की पहली शादी जब टूटी तब कई तरह की खबरें सामने आई थी और सैफ अली खान ने एक इंटरव्यू में बताया था कि उन्हें तलाक के बाद कितनी रकम चुकानी पड़ती थी। उन्होंने खुलासा किया था कि उस वक्त उनके पास इतने पैसे नहीं थे, जिसके चलते उन्होंने अमृता सिंह को ये रकम किस्तों में चुकानी पड़ी। दोनों की शादी तेरह सालों तक चली थी, लेकिन जब टूटी तो वाकई हर कोई हैरान रह गया। सैफ ने उन्नीस सौ इक्यानवे में खुद से बारह साल बड़ी बॉलीवुड एक्ट्रेस अमृता सिंह से शादी की थी। दोनों की पहली मुलाकात फिल्म ये दिल लगी के सेट पर हुई थी। उस समय अमृता बॉलीवुड में अच्छी खासी पहचान बना चुकी थी और सैफ बेखुदी फिल्म से डेब्यू करने जा रहे थे। कहा जाता है कि पहली नजर में ही ये दोनों एक दूसरे के प्यार में पड़ गए। दोस्तों, अमृता और सैफ की पहली डेट अमृता के घर हुई थी। जब सैफ अमृता के घर पहुंचे तो अमृता ने मेकअप नहीं किया था। अमृता की सादगी पर सैफ तो जैसे फिदा ही हो गए। दोनों में इस कदर प्यार था कि उम्र के फासले की परवाह किए बिना दोनों ने शादी कर ली। दोनों के दो बच्चे भी हुए, सारा अली खान और इब्राहिम। बताया जाता है कि एक विदेश ट्रिप के दौरान सैफ की जिंदगी में इटालियन मॉडल रोजा आ गई थी और यही इन दोनों के तलाक का कारण बनी। 2004 में दोनों का तलाक हो गया। वहीं तलाक के बाद इंटरव्यू में सैफ ने बताया था कि अमृता ने मुझे पाँच करोड़ रुपए देने को कहा था, लेकिन उस वक्त मेरी स्थिति ऐसी नहीं थी कि पूरे पैसे दे पाऊं। मैंने ये रकम किस्तों में चुकाई। इसके अलावा मैंने ये भी वादा किया था कि मैं इब्राहिम के बड़े होने तक हर महीने एक लाख रुपए दूंगा। बहरहाल तलाक के बाद 2012 में सैफ ने करीना कपूर से शादी कर ली। सारा भी तब तक बड़ी हो चुकी थी। अब देखें तो इस नवाबी फैमिली में सभी रिश्ते अपनी जगह काफी खूबसूरत हैं। सैफ अमृता की बेटी सारा करीना कपूर के काफी करीब हैं। यहाँ तक कि इन दोनों की शादी में सभी खुशी खुशी शामिल हुए थे। तो दोस्तों, करीना को अपने से पंद्रह साल बड़े सैफ में ऐसा क्या नजर आया जो उसके साथ शादी करने को तैयार हो गई? हमें नीचे दिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।